आपने अक्सर अपनी ज़िंदगी में ऐसा देखा होगा या फिर आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि एक इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, जीने मरने की कस्में खाता है, बहुत सारे वादे करता है, वो ये भी कहता है कि वो आपके बिना ज़िंदा नहीं रह सकता। लेकिन जब बात आती है शादी की तो वो इंसान आपको छोड़कर चला जाता है। रीजन यही होते हैं, लोग क्या कहेंगे, फैमिली नहीं मान रही है, पेरेंट्स आत्महत्या करने की बातें कर रहे हैं, जिसकी वजह से मैं शादी नहीं कर सकता, लेकिन तुम्हारे बिना मैं मर जाऊँगा, रह भी नहीं सकता। इस तरह के रीजन होते हैं। तो सोचने की बात है कि रीजन फैमिली ही है या कुछ और। आइए इसी बारे में विस्तार से बात करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो कंटिन्यू रहेगा, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों की माइंड की कसरत के लिए एक सवाल। सिर पर सिकुड़ी आगे छितरी, हर घर में है सजा, शान से चलती धूल उड़ाती, करती काम वह ताजा। जवाब जरूर दीजिएगा। सही जवाब देने वालों के नाम मैं हर संडे सुबह आठ बजे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर लाइव अनाउंस करती हूँ, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूले। अगर आप हमारे कॉन्टेस्ट में भाग लेते हैं और मंथ के विनर बनते हैं तो आपको हमारी तरफ से एक शानदार गिफ्ट दिया जाता है, तो कॉन्टेस्ट में भाग लेना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। देखिए, ये अक्सर होता है, दो लोगों के बीच में वादे होते हैं, कस्में होती है, लेकिन शादी के वक्त में दो में से एक इंसान ऐसा होता है जो रोते हुए आपके पास आ जाएगा और बोलेगा मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता या नहीं कर सकती क्योंकि मेरी फैमिली मान नहीं रही है, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं, मेरे पेरेंट्स बोलते हैं कि मैं आत्महत्या कर लूंगा। तो इस तरह के फालतू रीजन दिए जाते हैं। फालतू रीजन इसलिए बोल रही हूँ, इस चीज को समझाती हूँ। या तो इंसान बिल्कुल बहुत श्रवण कुमार होता है जो अपने पेरेंट्स की बिल्कुल भी बात को नहीं टालता है, वो अपने पेरेंट्स के बिना आज्ञा के कुछ भी नहीं करता है। अगर वो इतना आज्ञाकारी या इतना अपने पेरेंट्स की बात मानने वाला होता तो आपसे प्यार नहीं करता। अपने पेरेंट्स के खिलाफ जाके उसने आपसे प्यार किया, शादी के नाम पे मुकर गया। क्यों? क्योंकि बात पेरेंट्स की नहीं है, बात इसकी है कि वो आपके बिना रह सकता है। उसके अंदर ये पॉसिबिलिटी है, ये गुंजाइश है कि वो आपके बिना मरेगा नहीं, जिंदा रहेगा, आपके बिना भी वो अपनी जिंदगी जी लेगा, इसलिए वो पेरेंट्स की बात सुन रहा है। अगर आप सच में उसकी लाइफ लाइन होते, जिस तरह से ऑक्सीजन होती है, बिना ऑक्सीजन के आदमी एक मिनट भी नहीं रह सकता, अगर आप भी उसकी लाइफ में ऐसे ही होते, अगर आप ऐसे होते ना, तो वो आपको कभी नहीं छोड़ता, चाहे पेरेंट्स उसके खिलाफ हो या साथ हो। आइए एक उदाहरण से इसे समझते हैं। मान लीजिए एक लड़का है, उसने आपको इसलिए छोड़ दिया है कि उसकी फैमिली उसके खिलाफ है, उसके पेरेंट्स आत्महत्या कर लेंगे। वो इतना आज्ञाकारी लड़का है कि अपने पेरेंट्स के खिलाफ नहीं जा सकता, फैमिली की इज्जत की वजह से या फैमिली के डर की वजह से। अब वो लड़का कैसा है ये समझ लीजिए। वो लड़का बहुत ही अच्छी जॉब करता है, बहुत ही अच्छी इनकम उठाता है, हैंडसम भी है, स्मार्ट भी है, गोरा चित्ता भी है, देखने में कमाल का है, उसके अंदर कोई भी कमी नहीं है। पेरेंट्स के कहने पर आपको छोड़ दिया क्योंकि आज्ञाकारी पुत्र है। अब उसके पेरेंट्स एक ऐसी लड़की लेके आते हैं जो उसके बिल्कुल विपरीत है, ना देखने में अच्छी है, काली है, स्मार्ट भी नहीं है, ज़्यादा समझदार भी नहीं है, पढ़ी लिखी भी नहीं है, अच्छी जॉब वगैरह भी नहीं करती है। उसके पेरेंट्स बोलते हैं कि हमने तुम्हारी शादी बचपन में ही तय कर दी थी, हमने ज़ुबान दे दिया है, अगर हमारी बात सही नहीं हुई या हमारी ज़ुबान नहीं रखी गई, अगर तुम इस लड़की से शादी नहीं करोगे तो हमारी समाज में नाक कट जाएगी, तो हम आत्महत्या कर लेंगे, तुम्हें इसी लड़की से शादी करनी पड़ेगी। तो क्या वो लड़का उस लड़की से शादी कर लेगा? क्योंकि उसके पेरेंट्स ने जवान दी है और आत्महत्या करने के बारे में बोल रहे हैं, उनकी इज़्ज़त चली जाने वाली है। वो कभी भी नहीं करेगा, चाहे उसके पेरेंट्स की इज़्ज़त चली जाए, चाहे पेरेंट्स आत्महत्या करने की धमकी दे, वो पेरेंट्स को छोड़ेगा नहीं, लेकिन उनकी बात भी नहीं मानेगा। वो भी अपनी जिद पे अड़ जाएगा, वो भी बोलेगा कि अगर मैं शादी करूँगा मैं भी आत्महत्या कर लूँगा, लेकिन इस लड़की से शादी कभी नहीं करूँगा, क्योंकि ये लड़की मेरे लायक है ही नहीं, मैं इसके साथ ज़िंदगी गुजार ही नहीं सकता, एक मिनट भी ऐसी लड़की के साथ मैं नहीं रह सकता। तो यहाँ पे वो जिद पे क्यों अड़ गया है? क्योंकि वहाँ बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं है उस लड़की के साथ रहने की, इसलिए वो जिद पे अड़ गया है, इसलिए वो परवाह नहीं कर रहा है कि पेरेंट्स कुछ भी करे, इज़्ज़त चली जाए या जो भी हो। वो भी पेरेंट्स की तरह जिद पे अड़ गया है कि मैं भी सुसाइड कर लूँगा अगर तुम लोगों ने ज़बरदस्ती मेरी शादी इस लड़की से करवाई। तो वहाँ पे वो जिद पे क्यों अड़ा है? क्योंकि जरा भी गुंजाइश नहीं है उस लड़की के साथ रहना। लेकिन यहाँ पे उसने शादी करने से क्यों इनकार कर दिया? क्योंकि गुंजाइश है उसका आपके बिना रह पाना, वो आपके बिना मरेगा नहीं। कहने की बातें अलग होती है। अगर वास्तव में वो आपसे सच्चा प्यार करता और आपके बिना वो नहीं रह पाता तो वो कुछ भी करता आपके साथ रहने के लिए, चाहे वो जिद पे अड़ जाता या फिर पूरे जीवन कवारा रह जाता, लेकिन अपने पेरेंट्स की बात नहीं सुनता। कोई भी कपल्स अगर लास्ट में आकर ये कहते हैं कि उसके पेरेंट्स नहीं मान रहे या लोग क्या कहेंगे या पेरेंट्स आत्महत्या कर लेंगे, इस वजह से मैं शादी नहीं करूँगा, तो ये बात सच है, ये बात झूठ नहीं है कि उसके पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं, उसके पेरेंट्स खिलाफ है, लेकिन ये बात सेकेंडरी है। अगर वो आपके बिना नहीं रह सकता या आपके बिना वो मर जाएगा, ऐसी सिचुएशन होती तो वो कभी भी अपने पेरेंट्स की बात नहीं मानता, लेकिन वो सेकेंडरी रीजन है। पहला रीजन तो यही है कि वो आपके बिना रह सकता है। अभी उसके प्यार में वो बात नहीं है कि वो प्यार के लिए कुछ भी कर गुजरे। आपका प्यार उसके लिए प्रायोरिटी नहीं है, वो आपके बिना भी रह सकता है, भले वो कितने भी कस्में और वादे कर रहा है, लेकिन वो अपने पेरेंट्स की बात इसीलिए मान रहा है क्योंकि वो आपके बिना रह सकता है। I hope मैं इस चीज को आपको बारीकी से समझा पाई हूँ और आप लोग इसे अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। आप अगर इस बात से एग्री करते हैं तो कमेंट में यस जरूर लिखें। आप इस बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताना।
अगर आप इमोशनल इंटेलिजेंट बनना चाहते हैं, रिश्तों को अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं, ई बुक को आप पढ़ सकते हैं। ई बुक को परचेस करने के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मैसेंजर करके भी लिंक प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप काउंसलिंग चाहते हैं, one to one phone call पे बात करना चाहते हैं, या मुझसे लाइव जुड़ के अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं तो मंडे, वेडनेसडे और सैटरडे शाम आठ बजे फेसबुक पेज पर मैं लाइव आती हूँ। तो स्क्रीन पर फेसबुक आईडी शो हो रही है, आप उसे फॉलो जरूर कर लें। मैसेंजर करके call book कर सकते हैं और फेसबुक में लाइव जुड़कर भी अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की लाइफ में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। फेसबुक पर है तो फॉलो जरूर करें और स्टार देके सपोर्ट करें। धन्यवाद।